बीएड सेकेंड ईयर ज्ञान एवं पाठ्यक्रम पेपर सिक्स बी के अंतर्गत यूनिट सेकंड का हमारा टॉपिक Franklin bobbitt के पाठ्यक्रम विकास मॉडल के प्रमुख तथ्यों के बारे में अध्ययन करेंगे। पिछले वीडियोस में हम Franklin bobbitt के परिचय के बारे में पढ़ चुके थे कि क्या उनकी एजुकेशन में भूमिका रही है और पाठ्यक्रम के संबंध में उनके क्या-क्या विचार थे, क्या-क्या तथ्य उन्होंने बताए हैं जिसके आधार पर पाठ्यक्रम का निर्माण किया जा सकता है। तो इनके विचारों को हम, जो विचार थे, जो प्रमुख विचार थे, वो हम पिछले वीडियोस में कुछ विचारों को हम ले चुके हैं, उनके अध्ययन कर चुके हैं। अभी हम जो हमारे बाकी जो उनके तथ्य रहे हैं, विचार रहे हैं, उनके बारे में भी हम विस्तारपूर्वक अध्ययन करेंगे कि उनके और किस संबंध में, पाठ्यक्रम के संबंध में क्या-क्या और महत्वपूर्ण उन्होंने विचार दिए हैं। तो पिछले वीडियोज़ में जो जो प्रमुख तथ्य थे वो थे पाठ्यक्रम का स्वरूप वैज्ञानिक सिद्धांतों के आधार पर होना चाहिए, ये एक प्रमुख तथ्य था। पाठ्यक्रम के लिए लक्ष्य निर्धारित होना चाहिए, बिना लक्ष्य के आप पाठ्यक्रम निर्माण नहीं कर सकते। पाठ्यक्रम में आधुनिकता का समावेश होना चाहिए, व्यावसायिक दायित्व के लिए पाठ्यक्रम होना चाहिए और नागरिकता के पाठ्यक्रम से आ, के लिए पाठ्यक्रम होना चाहिए। तो ये हम प्रमुख तथ्य विस्तार पूर्वक इसके बारे में हम अध्ययन पिछले वीडियो में कर चुके हैं। तो आज हम जिन जिन तथ्यों को लेंगे, जो जो और उन्होंने विचार जो दिए हैं उनको लेंगे। तो इसमें है पहला, नेक्स्ट जो है हमारा परिवार के लिए पाठ्यक्रम। परिवार को ध्यान में रखकर भी पाठ्यक्रम का निर्धारण किया जाना चाहिए। ये Franklin bobbitt के प्रमुख विचारों में से एक बहुत महत्वपूर्ण विचार है। जैसे बालक के परिवार के प्रति कौन-कौन से दायित्व हैं तथा परिवार में उसका व्यवहार किस प्रकार का होना चाहिए, यह भी पाठ्यक्रम में समाहित होना चाहिए। जैसे इससे संबंधित जो सब्जेक्ट्स हैं आपके, सोशल साइंस है, सोशियोलॉजी है, जब सीनियर में बच्चे आते हैं सोशियोलॉजी है, पॉलिटिकल साइंस है, ये चीज़ें बच्चे इसका अध्ययन करके भी हम उनको इस तरह की जो परिवार के प्रति दायित्व होते हैं उनका हम ज्ञान उनको दे सकते हैं। छात्र प्राथमिक स्तर से लेकर उच्च शिक्षा स्तर तक पारिवारिक दायित्वों का निर्वहन करता है। इस प्रकार bobbitt परिवार की आवश्यकता, परिवार के स्वरूप एवं परिवार में प्रत्येक व्यक्ति की भूमिका को पाठ्यक्रम में स्थान देना चाहते थे। इससे संबंध में वो सामाजिक, सांस्कृतिक एवं भौतिक विकास के लिए परिवार का आदर्श स्वरूप में होना आवश्यक वो मानते थे। नेक्स्ट है सामाजिक भूमिका के लिए पाठ्यक्रम। इसमें उन्होंने क्या क्या बोला है? सामाजिक भूमिका में छात्रों को सफलता प्राप्त कराने के लिए पाठ्यक्रम उपयोगी होना चाहिए, जो कि सामाजिक दायरे में रहकर ही उसका निर्माण किया जाना चाहिए। दूसरे शब्दों में पाठ्यक्रम का स्वरूप सामाजिक अपेक्षाओं पर खरा उतरना चाहिए। अभिभावक यह अपेक्षा करते हैं कि उनका बालक सामाजिक प्रतिष्ठा को प्राप्त करे तथा उसमें सामाजिक दायित्व के निर्वहन की योग्यता विकसित हो। जैसे पारिवारिक दायित्व होते हैं वैसे ही सामाजिक दायित्वों को भी वो सीखे, उसमें उस चीज़ का ज्ञान उसमें डेवलप हो।
इस आकांक्षा की पूर्ति के लिए पाठ्यक्रम का स्वरूप जो उन्होंने बताया है वो कुछ जैसे छात्रों को प्राथमिक स्तर से ही समूह में गतिविधियाँ संपन्न करने के अवसर प्रदान करने चाहिए, जिससे छात्रों में क्या होगा, प्रेम, सहयोग और त्याग की भावना विकसा विकसित हो सकेगी। पाठ्यक्रम में सांस्कृतिक गतिविधियों का समावेश भी होना चाहिए, जिससे समाज की संस्कृति का हस्तांतरण एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी के लिए चलता रहेगा और जिससे वो संरक्षण को प्राप्त होगा। पाठ्यक्रम में उन तथ्यों और गतिविधियों का भी समावेश होना चाहिए जिनसे सामाजिक न्याय एवं सामाजिक समानता की स्थिति उत्पन्न होती है। पाठ्यक्रम में उन सभी गतिविधियों, नियमों, तथ्यों एवं स्वस्थ सामाजिक परंपराओं का समावेश होना चाहिए जो कि वर्तमान समय के लिए उपयोगी एवं प्रासंगिक हैं। तो ये सामाजिक जो दायित्व हैं वो पाठ्यक्रम में इन चीज़ों को शामिल करके पाठ्यक्रम का निर्माण करना उन्होंने बताया है। तो ये भी एक बहुत ही अच्छा अच्छे विचार हैं। और आज का टाइम में देखें तो पाठ्यक्रम में कहीं ना कहीं जब तैयार किया जाता है पाठ्यक्रम तो इन चीज़ों का भी बहुत ध्यान रखा जाता है। पाठ्यक्रम के नेक्स्ट है पाठ्यक्रम के साधन के रूप में। पाठ्यक्रम एक साधन के रूप में होना चाहिए। bobbitt का मानना था कि पाठ्यक्रम एक साधन के रूप में हो जिससे विविध प्रकार की विकास संबंधी गतिविधियाँ एवं लक्ष्यों को प्राप्त किया जा सकता है। साधन मान के अगर हम कोई चीज़ चलेंगे तो उसका हम यूटिलाइज अच्छे से कर सकते हैं। एक फॉर्मेलिटी बेसिस चलेंगे तो वहाँ यूटिलाइज नहीं होगा। इसमें उन्होंने जैसे पाठ्यक्रम को bobbitt सामाजिक नियंत्रण का साधन मानते हैं। पाठ्यक्रम में उन नियमों, परंपराओं एवं गतिविधियों को सम्मिलित करना उन्होंने माना है जिनका अध्ययन करके प्रत्येक छात्र अपने आचरण, कार्य एवं व्यवहार को मर्यादित रूप में तथा समाज के लिए उपयोगी रूप में प्रस्तुत कर सकता है। पाठ्यक्रम के माध्यम से ही समाज के नियमों एवं परंपराओं का परिमार्जन एवं समीक्षा की जा सकती है। पाठ्यक्रम के माध्यम से ही हम परंपराओं और नियमों को समझकर उसके बारे में अच्छे से विकास कर सकते हैं, उनको चीज़ों को समझ कर अपने अंदर डेवलप कर सकते हैं, और जिससे समाज में रूढ़िवादी परंपराओं का समापन होगा और स्वस्थ परंपराओं का विकास होगा। अब इसमें नेक्स्ट है विद्यालय एवं पाठ्यक्रम। पाठ्यक्रम की जो भूमिका होती है वो विद्यालय के अंतर्गत ही होती है। विद्यालय एवं पाठ्यक्रम का दोनों का एक दूसरे से बहुत ही घनिष्ठ संबंध है। तो विद्यालय व्यवस्था के लिए bobbitt कुछ सुझाव देते हैं, जैसे विद्यालय के द्वारा पाठ्यक्रम एवं पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं में विविध प्रकार की कुशलताओं का विकास करना चाहिए जिनकी समाज अपेक्षा करता है एवं सामाजिक समायोजन में जिनकी आवश्यकता होती है। इसके लिए जैसे पाठ्यक्रम में सामाजिक, नैतिक, मानवीय विश्वासों विश्वासों का भी समावेश विद्यालय द्वारा किया जाना चाहिए।
इसके लिए विद्यालय में विविध प्रकार की गतिविधियों, कार्यशालाओं, परिचर्चाओं एवं प्रतियोगिताओं का आयोजन समय समय पर करना चाहिए। समूह में सभी को सह सहभागिता करने का अवसर भी देना चाहिए। नेक्स्ट है शिक्षक एवं पाठ्यक्रम। जैसे विद्यालय का संबंध है, वैसे ही शिक्षक एवं पाठ्यक्रम का भी अपने आप में बहुत घनिष्ठ संबंध है। तो यहाँ क्या कहा है, यहाँ उनके क्या विचार हैं? पाठ्यक्रम निर्माणकर्ता के रूप में शिक्षक को मान्यता प्रदान की है, क्योंकि शिक्षक को पाठ्यक्रम, विद्यालय, छात्र एवं समाज संबंधी अनेक अनुभव होते हैं। इन अनुभवों को जब पाठ्यक्रम में समावेश करा देता है वो शिक्षक, जो समस्या शिक्षक द्वारा अपने विद्यार्थी जीवन में अनुभव की है, वह समस्या उसके छात्रों के सामने उत्पन्न नहीं होगी। तो शिक्षक को अपने विद्यार्थी जीवन, पारिवारिक जीवन एवं सामाजिक जीवन के अनुभवों को उनकी उपयोगिता के आधार पर पाठ्यक्रम में स्थान देना चाहिए। तो ये हमारी प्रमुख तथ्य थे जो कि Franklin bobbitt से संबंधित थे। तो इनका मतलब जो पूरा इसका हम आकलन करेंगे, अगर इसकी समीक्षा करते हैं तो क्या इससे स्पष्ट होता है कि bobbitt ने अपने पाठ्यक्रम विकास के प्रतिरूप में समग्र एवं व्यापक पाठ्यक्रम का स्वरूप प्रस्तुत किया है। वह उस पाठ्यक्रम के स्वरूप को उपयुक्त मानते हैं जो कि छात्र के आगामी जीवन में प्रत्येक कदम पर उसके लिए सहायक सिद्ध हो। यही एक पाठ्यक्रम का उद्देश्य होना चाहिए। मतलब कहीं भी कोई भी आप पाठ्यक्रम बनाते हैं तो हमें इन चीज़ों का उद्देश्य तो रखना ही चाहिए कि छात्र के आगामी जीवन में वो वह अपने जो भी उसके कदम हैं वो उसके लिए सहायक सिद्ध हों, ठीक है, उसके सामाजिक जीवन को सरल एवं स्वाभाविक बना सकें, जो कि क्या करेंगे, छात्र उसके द्वारा एक ऐसा नागरिक बन सकता है जो कि समाज, राष्ट्र एवं वैश्विक स्तर पर अपने दायित्वों को सफलतापूर्वक निर्वहन कर सकता है। तो ये एक पाठ्यक्रम का उद्देश्य होना चाहिए। ये हमारा आज का टॉपिक खत्म हो गया है। नेक्स्ट हम लेंगे राल्फ टायल, इनके भी विकास, पाठ्यक्रम विकास के संबंधित कुछ विचार हैं, उनको भी पढ़ेंगे और ये हमारे सिलेबस में है, इसलिए आगे आने वाले वीडियो में हम रॉल्फ टायलर के बारे में चर्चा करेंगे। आज के लिए इतना। Good day.